ब्रेके माग बहुत स्वागत है आपको और अब खबर लखनव से जहांपर UPPCS मेंस परिक्षा को लेकर अखिलेश यादव का ट्वीट सामने आए है आपको बतादे कि पूर्व CM अखिलेश यादव ने ट्वीट कर सरकार पर सवाल उठाए हैं अब यारतियों को कम समय दिये जाने पर अखिलेश ने सवाल उठाए हैं और आपको बतादे कि छात्रों से किया गया था परिक्षा टालने का वादा ये कहना है अखिलेश यादव का साथ ही उन्होंने कहा है कि छात्रियों से किया गया था किया गया वाधा निभाएं तो देख सकते हैं आप ट्वीट आपके सामने है आपके टीवी स्क्रीन्स पर उनका कहना है 12 जून को होने वाले यूपी PCS 2017 में मुख्य परीक्षा को टलवाने के लिए प्रत्योग्यों को टालने की बात की गई थी और अब इस वादे को सरकार निभाएं UCM और पीजपी प्रदेश अध्यक्ष से कहा गया है कि अपना जो वादा उन्होंने किया था उसको निभाएं और साथ ही मांग की गई है कि परीक्षा को जुलाय के अंत में करवाएं और बेहत कम समय होने के कारण उन्होंने बात कई है कि इस परीक्षा को आगे ताल दिना चाहिए जो लाएके अंत में कराएं ये परीक्षा ये कहना है अखिलेश यादफ का और साथ में उनका कहना है कि कम समय होने के कारण संकट में हजारों छात्रों का भविश्य है